नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे hydroneफ्रोसिस काज, सिम्टम्स और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों hydronephrosis का मतलब होता है किडनी में पानी का भरना, किडनी में मूत्र का इकट्ठा होना और kidney me sujan आना। जनरली सभी डॉक्टर इसे अपने अपने तरीके से समझाते हैं। सामान्य भाषा में कहें तो किडनी मूत्र का निर्माण करके उसे शरीर से बाहर निकालती है, किंतु किसी कारण से यदि ये मूत्र बाहर निकलने के बजाय किडनी में ही इकट्ठा होता जाता है और किडनी पर प्रेशर डाल के उसके साइज को बढ़ा देता है, तो ये कंडीशन कहलाती है दोस्तों hydronephrosis. दोस्तों जनरली हमारी किडनी का काम होता है हमारे ब्लड को साफ करके उसमें से फ्लूइड और जो वास्ट प्रोडक्ट होते हैं, जो खराब पदार्थ होते हैं, उसे शरीर से बाहर निकालना। इसे शरीर से बाहर निकालने के लिए किडनी पेशाब का निर्माण करती है और एक पूरा तंत्र होता है जिसे यूरिनरी सिस्टम कहता है, कहा जाता है, जो इस पेशाब को शरीर से बाहर निकालती है। दोस्तों ये जो तंत्र है इसमें चार चीज मुख्य होती है। सबसे पहला तो किडनी जो पेशाब का निर्माण करती है, दूसरा होता है दोस्तों यूरेटर। तो किडनी में जो पेशाब बनी है वो एक नली के माध्यम से पेशाब की थैली में इकट्ठा होती है और ये जो नली होती है इसे कहा जाता है दोस्तों यूरेटर। दोस्तों ये जो पेशाब की थैली होती है इसे यूरिनरी ब्लेडर कहा जाता है और यहीं पर मूत्र आकर इकट्ठा होता है और जब इस थैली में मूत्र इकट्ठा होता है तो हमें अंदर से ये पता चलता है कि अब हमें बाथरूम की तरफ जाना पड़ेगा। और दोस्तों चौथा वो नली जो इस पेशाब की थैली में से मूत्र को शरीर के बाहर निकालती है उसे कहा जाता है यूरेथ्रा। तो इस प्रकार से एक पूरा यूरिनरी सिस्टम होता है जो किडनी से पेशाब बना करके शरीर से बाहर निकालता है। परंतु दोस्तों इस पूरे के पूरे सिस्टम में यदि किसी भी कारण से कहीं पर भी कोई रुकावट पैदा हो रही हो तो उसके कारण ये जो मूत्र बना है ये शरीर से बाहर निकालने के बजाय धीरे धीरे अंदर ही अंदर इकट्ठा होकर किडनी में आ, सूजन पैदा करता है, किडनी के साइज को बढ़ा देता है, किडनी के जो नेफ्रॉन्स वगैरह है उस पर दबाव डालता है। तो इसके कारण किडनी का साइज बढ़ जाता है, वहां पर सूजन आ जाती है। ये कंडीशन कहलाती है दोस्तों hydronephrosis, यानी कि किडनी में पेशाब का या पानी का इकट्ठा होना। अब दोस्तों किडनी में जितना ज्यादा पानी या पेशाब इकट्ठा होता जाता है उसके हिसाब से किडनी लक्षण पैदा करती है, उसके हिसाब से जो है hydronephrosis को ग्रेड में डिवाइड किया गया है। जनरली कई लोग इसे पांच ग्रेड में डिवाइड करते हैं, कई लोग चार ग्रेड में डिवाइड करते हैं, परंतु हम इसे मुख्यतः तीन भाग में बांटते हैं। सबसे पहला माइल्ड hydronephrosis, दूसरा मॉडरेट hydronephrosis और तीसरा होता है दोस्तों सीवियर hydronephrosis. यानी कि यदि किडनी में पानी या मूत्र इकट्ठा हो रहा है परंतु वो इतना इकट्ठा नहीं हुआ कि किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आ रही हो या किसी भी प्रकार के नेफ्रॉन्स पर या किडनी के दूसरे भाग पर कोई दबाव पैदा कर रही हो दोस्तों, तो यह ये जो hydronephrosis है इसे कहा जाता है माइल्ड hydronephrosis. दूसरा दोस्तों मॉडरेट hydronephrosis में क्या होता है कि इसमें जो है मूत्र थोड़े अधिक मात्रा में इकट्ठा होता है, जिसके कारण किडनी के कई भाग डायलेट होने लगते हैं, मतलब फैलने लगते हैं, परंतु वो इतना नहीं फैलते कि दूसरे अंगों को नुकसान पहुंचा पाए, तो इसे कहा जाता है मॉडरेट hydronephrosis. परंतु दोस्तों जो तीसरा फॉर्म होता है सीवियर hydronephrosis, ये सबसे खतरनाक फॉर्म होता है। इसमें किडनी में इतने ज्यादा मात्रा में यूरिन इकट्ठा हो जाता है कि ये किडनी के नेफ्रॉन्स पर प्रेशर डालने लगता है, किडनी के जो कार्य करने वाले अंग है उन पर प्रेशर डालने लगता है और उनके कार्य को प्रभावित करने लगता है। मतलब किडनी के वो पार्ट जो ब्लड को साफ कर रहे थे वो अपना काम नहीं कर पाते, जिसके कारण किडनी की कंडीशन दिन ब दिन बिगड़ती जाती है और एक कंडीशन आती है जब किडनी फेल होने लगती है, मतलब किडनी अपने काम को नहीं कर पाती, जिसे किडनी फेलियर के रूप में जाना जा, जाता है। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों, तो माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर ये तीन भाग होते हैं hydronephrosis के, ये तीन तरह के hydronephrosis होते हैं। जनरली आप देखेंगे तो 70-80% केसेस में माइल्ड hydronephrosis होता है, जिसमें किसी भी प्रकार के डरने की या चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती। दोस्तों जनरली मोस्टली तो क्या होता है कि जो किडनी और यूरेटर को जोड़ने वाला हिस्सा होता है जिसे पेल्विस कहते हैं, यहां पर रुकावट आती है और इसके कारण kidney me pani भराता है। परंतु कभी-कभी क्या होता है कि जो यूरेटर होता है, जो किडनी से पेशाब को पेशाब की थैली तक ले जाने वाली नली होती है यूरेटर, इसके बीच में यदि कभी रुकावट आती है दोस्तों, तो इसके कारण जो hydronephrosis होता है उसे कहा जाता है हाइड्रोयूरेट्रोनेफ्रोसिस। अब दोस्तों बात करते हैं कि आखिर ये होता क्यों है, इसका काज क्या है। तो जनरली आप अपने दिमाग में रख लीजिए कि यदि किसी भी कारण से इस पूरे के पूरे यूरिनरी सिस्टम में कहीं पर भी रुकावट पैदा होती है तो ये यूरिन बाहर निकलने के बजाय अंदर ही इकट्ठा होने लगता है। तो काज में ऐसी सभी चीजें आती है जो किसी भी तरह से यूरिनरी सिस्टम पे, यूरिनरी ट्रैक्ट पे किसी भी प्रकार का प्रेशर पैदा करके बाथरूम को बाहर निकलने से रोकती है। तो इसका सबसे बड़ा और सबसे मेजर काज होता है दोस्तों स्टोन। स्टोन यदि रीनल पेल्विस पर बना हुआ है तो भी ये मूत्र को बाहर निकलने से रोक देता है, यदि यूरेटर में कहीं फंसा है तो भी ये मूत्र को बाहर निकलने से रोक देता है, और यदि दोस्तों यूरेटर और ब्लेडर के मुंह पर फंसा है तो भी ये मूत्र को बाहर निकलने से रोकता है, जिसके कारण hydronephrosis जो है दोस्तों पैदा होती है। और स्टोन के कारण एक किडनी या दोनों किडनी दोनों में ही hydronephrosis हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों एक और कारण होता है प्रोस्टेट का बढ़ना। प्रोस्टेट के बढ़ने के कारण भी दोस्तों यूरिनरी ब्लेडर पर प्रेशर पड़ता है, जिससे बाथरूम बाहर नहीं निकल पाती। इसके अलावा दोस्तों सिस्टाइटिस भी एक कारण होता है hydronephrosis का। यूरिनरी ट्रैक्ट में किसी प्रकार का इंफेक्शन होना भी hydronephrosis का कारण होता है। यदि किसी कारण से शरीर में ट्यूमर बन रहा है या कोई कैंसरस ग्रोथ हो रही हो जो दोस्तों किडनी पर या पूरे के पूरे सिस्टम पर कहीं पर भी प्रेशर डालकर रुकावट पैदा कर रही हो, तो भी दोस्तों hydronephrosis पैदा होता है। दोस्तों यदि आपने यूरिनरी ट्रैक्ट के किसी भी अवयव की कभी भी सर्जरी करवाई है और सर्जरी के बाद वहां पर स्कार टिश्यू पैदा हो जाते हैं, तो ये स्कार टिश्यू भी hydronephrosis का कारण बनते हैं। यूरिनरी स्ट्रक्चर का होना भी hydronephrosis बनाता है। दोस्तों इसके अलावा जनरली देखेंगे तो प्रेगनेंसी के टाइम कभी-कभी यदि बच्चे का किसी कभी-कभी कुछ ऐसी कंडीशन, कुछ ऐसी स्थिति बन जाती है बच्चे की पोजीशन की उसका प्रेशर पड़ता है आपके यूरिनरी सिस्टम पर, तो ये भी कारण बनता है दोस्तों hydronephrosis का। या कुछ बच्चों में रिफ्लक्स डिसीज होती है जिसके कारण जब वो बाथरूम करते हैं तो बाथरूम बाहर निकलने के साथ साथ कुछ मात्रा में रिफ्लक्स यानी पीछे की ओर जाने लगता है। ये भी दोस्तों kidney me sujan पैदा करता है। तो ये सारे काजेस होते हैं hydronephrosis के, जिसमें सबसे बड़ा कारण होता है दोस्तों यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन और स्टोन होना या दोस्तों प्रोस्टेट का साइज बढ़ जाना। अब दोस्तों बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की कि इसमें क्या-क्या होम्योपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो इसका बेसिकली कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं होता है hydronephrosis का। hydronephrosis जिस कारण से पैदा हुआ उस कारण को दूर करते हैं तो जितना मूत्र इकट्ठा हुआ किडनी में वो वापस से बाहर की तरफ जाकर के शरीर से निकल जाता है और ये डायलेटेड जो किडनी है, जो किडनी का साइज बढ़ गया, ये धीरे धीरे रिड्यूस होकर के नॉर्मल हो जाता है। जनरली जैसे मैंने आपको बताया कि प्रेगनेंसी या बच्चों में जो रिफ्लेक्स डिसीज होती है उसके कारण यदि hydronephrosis है तो ये कुछ समय में अपने आप ही नॉर्मल हो जाता है। परंतु यदि दूसरे कारण है जैसे स्टोन हुआ या प्रोस्टेट का बढ़ना हुआ या यूरिनरी स्ट्रक्चर हुआ तो इसे ठीक करने के साथ ही आप जो है hydronephrosis को ठीक कर सकते हैं। तो यदि दोस्तों इसके पहले हम बात करते हैं कि लक्षण क्या-क्या आते हैं hydronephrosis में, तो दोस्तों लक्षण भी डिपेंड करते हैं कि काज क्या है। यदि स्टोन के कारण hydronephrosis हुआ है तो उसके लक्षण आएंगे। व्यक्ति को जो है बैक साइड में दर्द होगा, आगे की तरफ से दर्द पीछे की तरफ जाएगा, जैसा स्टोन में दर्द होता है। बाथरूम रुक जाएगी, बाथरूम करते समय उसे दर्द होगा, जब जब स्टोन सरकेगा तब तब उसे असहनीय पीड़ा होगी। पेट के निचले हिस्से में लगातार दर्द होता रहेगा। यदि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है उसके कारण hydronephrosis हुआ है तो पेट के निचले हिस्से में दर्द होगा। बाथरूम जो है थोड़ी थोड़ी देर में आएगी, रुक रुक के आएगी, बाथरूम करते समय जलन होगा। यदि दोस्तों प्रोस्टेट का केस है तो प्रोस्टेट के लक्षण के साथ hydronephrosis होगा। व्यक्ति को बार बार बाथरूम लगेगी, थोड़ी थोड़ी मात्रा में लगेगी, ऐसा लगेगा जैसे लोअर रीजन पर जो पूरा की पूरा पेल्विक रीजन है वहां पर उसे भारीपन लगेगा। तो कहने का मतलब यह है कि जो भी लक्षण जिस बीमारी के हैं जिसके कारण hydronephrosis हो रहा है उस बीमारी के लक्षण आएंगे। यदि कैंसरस या कोई ट्यूमरस ग्रोथ है तो ब्लीडिंग होगी, बाथरूम में खून जाएगा, उसके अलावा जो है hydronephrosis जो है उसको hydronephrosis के लक्षण आएंगे, किडनी के रीजन में पेन वगैरह होगा। तो जो भी रीजन से hydronephrosis हो रहा है दोस्तों उसके लक्षण आएंगे और उसी हिसाब से ट्रीटमेंट भी देना पड़ता है। तो यदि स्टोन निकलता है कि स्टोन के कारण hydronephrosis हुई है तो होम्योपैथी में हम berberis vulgaris, sarsaparilla, ocimum sanctum, pareira brava medicine वगैरह का यूज करते हैं। यदि यूरिनरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है या सिस्टाइटिस है जिसके कारण hydronephrosis हुआ दोस्तों तो हम cantheris, medorrhinum, merc sol, nitric acid या आर्सेनिक एल्बम दवाओं का यूज करते हैं। यदि दोस्तों प्रोस्टेट के बढ़ने के कारण hydronephrosis हुआ है दोस्तों तो इसके लिए हम सेवाल सेरुलाटा का यूज करते हैं, चिमाफिला का यूज करते हैं, कोनियम मैक, थूजा वगैरह मेडिसिन का यूज किया जाता है। तो जो भी कारण होता है उसके हिसाब से होम्योपैथी में मेडिसिन चयन करके उस कारण को दूर करते हैं तो hydronephrosis पूरी तरह से ठीक हो जाता है। आपको hydronephrosis को बहुत ही ज्यादा लाइटली लेने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये जनरली तो डिटेक्ट नहीं होता। जब भी आप किसी और कारण से सोनोग्राफी करवाते हैं तो उसमें पता चलता है कि आपकी kidney me sujan है, hydronephrosis हो रहा है। परंतु ध्यान रखिए शुरुआती अवस्था में hydronephrosis आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत पैदा नहीं करता, किंतु यदि ये माइल्ड से मॉडरेट हो जाता है और मॉडरेट से सीवियर हो जाता है तो ये किडनी के दूसरे पार्ट को प्रभावित करने लगता है, वो किडनी की विकृत होने लगती है, किडनी फेल होने की कंडीशन आ जाती है। इसलिए इसे समय रहते आप बिना किसी लापरवाही के ठीक कर लेंगे तो आपकी किडनी के लिए ये दोस्तों बहुत ही ज्यादा लाभदायक होगा। जनरली आपको इसके लिए सोनोग्राफी करवाना पड़ता है। सोनोग्राफी में ये पता चल जाता है कि किडनी में किसी प्रकार का फ्लूइड इकट्ठा हो रहा है या नहीं, और जो काज है उसके पीछे जिसके कारण वो फ्लूइड इकट्ठा हो रहा है वो काज भी दोस्तों सोनोग्राफी में पता चल जाता है। यदि आप और भी ज्यादा सही तरीके से पता करना चाहें तो फिर आप सिटी स्कैन भी करवा सकते हैं। दोस्तों यदि आप आपके hydronephrosis या स्टोन, प्रोस्टेट वगैरह का इलाज करवाना चाहते हैं तो हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मैसेज करके आपकी रिपोर्ट भेज करके हमसे उसके हिसाब से होम्योपैथिक ट्रीटमेंट ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।